हेलो, आज हम बात करेंगे सीरम testosterone टेस्ट की। testosterone क्या होता है, सीरम testosterone टेस्ट क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, इस सब के विषय में थोड़ी जानकारी मैं आपको दूंगी। testosterone क्या है? testosterone एक नॉर्मल सेक्स हार्मोन है जो कि males और फीमेल्स दोनों में पाया जाता है। यह हार्मोन हमें प्यूबर्टी और फर्टिलिटी के लिए चाहिए। males में testosterone टेस्टिस द्वारा बनाया जाता है और फीमेल्स में testosterone ओवरीज में बनता है। यह टेस्ट करने के लिए कब कहा जाता है? males में यदि अर्ली या डिलेड प्यूबर्टी हो या फिर इनफर्टिलिटी हो, erectile dysfunction हो या हाइपोगोनाडिज्म हो या males के शरीर पे बाल बहुत कम हो गए हो तो यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। फीमेल्स में यदि इनफर्टिलिटी हो या इर्रेगुलर मेंस्ट्रुएशन हो या फिर शरीर पर बहुत ज्यादा बाल हो जिसे विरिलिज्म भी कहा जाता है तो यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए एक ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो कि पेशेंट की बाजू से लिया जाता है। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास प्रिकॉशन लेने के लिए कहा जाता है? आमतौर पे इस टेस्ट को करने से पहले कोई भी मेडिसिन यदि पेशेंट ले रहा हो उसे 48 से 24 आवर्स पहले बंद कर देना चाहिए। लेकिन यदि पेशेंट ने गलती से दवाई ले लिया हो तो डॉक्टर को उसके विषय में जानकारी दे देनी चाहिए। Testosterone levels चेंज होने के क्या कारण हो सकते हैं? मेल पेशेंट्स में testosterone कम होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे बहुत स्ट्रेस लेना, लिवर डिजीज होना, हाइपोगोनाडिज्म या टेस्टिस को चोट लगना और कुछ किस्म के ब्रेन ट्यूमर्स। इसके अलावा कुछ जेनेटिक डिजीजेस जैसे क्लेनफेल्टर सिंड्रोम में भी testosterone levels कम रहते हैं। कुछ कंडीशंस जैसे अर्ली या प्रीकॉशियस प्यूबर्टी या फिर कुछ टेस्टिकुलर और एड्रीनल ट्यूमर्स में testosterone levels बढ़ सकते हैं। इसके अलावा हाइपरथायराइडिज्म में भी testosterone के लेवल्स बढ़ सकते हैं। फीमेल पेशेंट्स में testosterone बढ़ने का कारण हो सकता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज या पीसीओडी। इसके अलावा रेयर कंडीशंस जैसे ओवेरियन ट्यूमर या एड्रीनल ट्यूमर्स में भी testosterone बढ़ सकता है। क्या दवाइयां लेने से testosterone बढ़ सकता है? हाँ, बहुत सारी आम दवाइयां हैं जिनके खाने से testosterone बढ़ जाता है।
जैसे ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, ईस्ट्रोजन या ओवुलेशन इंड्यूसिंग ड्रग्स जैसे कि क्लोमिफिन। इसके अलावा एंटी कन्वल्सेंट्स, बार्बिचुरेट्स देने से भी testosterone बढ़ सकता है।